पटना के गांधी मैदान इलाके में सोमवार की सुबा करीब आठ बजे एक मकान में जोरदार वी स्पोर्ट हुआ जिसमें साथ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए बताया जा रहा है कि घायलों में दो की हालत नाजुक बनी हुई है स्पोर्ट में दो घर धोस्त हो चुके हैं समी घायलों को इलाज के लिए पीम सी एज में भठी कराए गया है दमाका इतना जोरदार था कि ठमाके की गुंच कई किलो मीटर तक सुनाई दी मामले में गांधी मैदान थाना छेतर के एसाई स्याम नाजायन सिंग ने क्या कहा आए सुनते हैं पर दोबारा धमाका होने के बाद लोग घरों से बाहर निकलाएं और देखा तो पास का घर पूरी तरह से धस्तों चुका था आनन फानन में लोगों ने घर के अंदर घायल पड़े लोगों को PMCH में भरती कराया घटना में साथ लोग बुरी तरह से घायल हो गए इसमें रिद्ध सही एक अन्य वेक्ति की हालत गंभीर बनी हुई है मौके पर तुरंद कोतवारी थाने की पुलिस पहुची और जांच के बाद बताया कि घर में रखा बंग पटा है जिससे घटना हुई है पुलिस जांच कर रही है ठानिय लोगों ने बताया कि इस मकान में एक किराधार रहता था वो अटो रिक्सा चलाता था वहीं मकान की मालकेन नीतु देवी ने बताया कि उनके घर में किराधार पिछले दो महिने से रहा रहा था किरायदार के बारे में मकान मालकीन को भी कोई खास जानकारी नहीं है आसपास घने आबादी है दो मकान ध्वस्त हो चुके हैं फिलहाल पुलिस मामले की जाज कर रही है पत्ना से एनपम सिंग की रिपोर्ट के साथ मैं अरुन्तिवारी